नमस्कार, आशा करता हूँ आप ठीक होंगे। दोस्तों, आज की कहानी सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपको अपने काने पर विश्वास नहीं होगा कि कोई औरत इतनी भी हैवानियत कैसे कर सकती है। खुद एक औरत होने के बावजूद 650 मासूम लड़कियों की हत्या कैसे कर सकती है, वो भी सिर्फ उनके खून से नहाने के लिए। उस औरत ने सारी हदें हैवानियत की पार कर दी थी और इधर उसका पति अपने लोगों की रक्षा करने के लिए अपनी जान की बाजी तक लगा देता था और उसकी पत्नी उन मासूम को मारकर खून से नहाती थी। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया की सबसे खूबसूरत और खूंखार लेडी सीरियल किलर की, जिसने बड़े ही बेरहमी से कई सारे मासूम लड़कियों की हत्या कर दी थी। तो दोस्तों, कौन थी वो औरत जिससे इंसानियत भी शर्मा जाए? आखिर ऐसा क्या कर रही थी वो? लोगों को इसके बारे में कैसे पता चला और उसका क्या हुआ? तो चलिए शुरू करते हैं कहानी। यह घटना हंगरी समाज के, हंगरी यूरोप का एक छोटा सा देश है। यह बेहद ही पुराना देश है जो कभी रोमन साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था। कहा जाता है इस देश पर हंस नामक प्राज्य समूह ने आक्रमण कर दिया था। उसी के बाद से इसका नाम हंगरी पड़ गया था। यह एक ऐसा देश है जहां किसी बच्चे का नाम उसके माता-पिता नहीं बल्कि वहां की सरकार रखती है। वहां की सरकार एक लिस्ट जारी करती है और माता-पिता को उसी में से अपने बच्चे का नाम रखना पड़ता है। इसी हंगरी देश की कहानी कई दशकों पुरानी है। यह कहानी है सन पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ दस के दशक के बीच की है। उस समय हंगरी समाज पर राजा किंग मथात द्वितीय का राज हुआ करता था और इसी साम्राज्य से जुड़ा हुआ था पादरी परिवार। पादरी परिवार भी एक शाही परिवारों का हिस्सा था, क्योंकि इसी परिवार में हंगरी की रक्षा करने के लिए बड़े योद्धाओं का जन्म हुआ करता था। इसी परिवार का योद्धा था फ्रैंक नेडेस्की, जो तुर्कों के साथ युद्ध में हंगरी का हीरो साबित हुआ था। इस वजह से इस परिवार का वहां पर काफी दबदबा था। इस कारण से वहां की जनता इस परिवार को काफी सम्मान दिया करती थी। शाही योद्धा फ्रैंक नेडिस्की की पत्नी एलिजाबेथ पादरी, जो बहुत ही खूबसूरत थी, जिसकी खूबसूरती के किस्से दूर दूर तक थे। एलिजाबेथ पादरी का रुतबा इतना था कि उसकी एक आदेश पर महलों में कई नौकरों की लाइन लग जाती थी। लेकिन इसी एलिजाबेथ पादरी ने अपनी खूबसूरती पर इतना घमंड किया कि इसी वजह से उसकी मौत भी हुई। वह अपनी खूबसूरती पर इतना घमंड करती थी कि जब उसे कोई कह देता था कि आपकी उम्र ज्यादा हो रही है तो वह गुस्से से पागल हो जाती थी। वह भूत पिशाच ना ही इन पर विश्वास करती थी, लेकिन इन पर उसको विश्वास होने लगा था जब वह अपनी खूबसूरती के घमंड में आ गई थी और काले जादू की किताबें पढ़ने लगी थी, जिस किताबों में इंसानों को मारकर अपनी इच्छा पूर्ण करने की बात लिखी हुई थी। वह हर किताबों को बड़े ध्यान से पढ़ती थी और सोचती थी कि मैं कैसे हमेशा जवान और खूबसूरत रह सकती हूँ। यह सोचते सोचते एक दिन उसने किसी को यह कहते हुए सुना कि एक राजकुमारी थी जो कुंवारी लड़कियों के खून से नहाकर हमेशा जवान और खूबसूरत रहती थी। बस इन्हीं बातों को सुनकर एलिजाबेथ पादरी पर सनक सवार हो गई और वह अब सोचने लगी कि वो भी लड़कियों के ताजे खून से नहाएगी और हमेशा जवान रहेगी। बस इसी सनक को पूरा करने के लिए उन्होंने जो किया उसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएँगे और सोचने पर मजबूर हो जाएँगे कि कोई औरत इतनी हैवानियत कैसे कर सकती है। वो अपने इस काम के लिए महल के तीन नौकरों की मदद लिया करती थी और इसके इस सनक का शिकार पहले वो लड़कियाँ बन जाती थी जो गरीब घर की होती थी। उस लड़कियों की उम्र करीब 16 साल के आसपास की होती थी। उन गरीब लड़कियों को महल में काम करने के लिए बुलाया जाता था और फिर उन्हें कभी भी बाहर जाने का मौका नहीं मिलता था। इस पादरी परिवार का हंगरी के शाही परिवार से सीधा रिश्ता था, इसलिए किसी की भी हिम्मत नहीं होती थी कि उन पर कोई सवाल खड़ा कर सके। और दूसरी बात यह भी थी कि गरीब लड़कियों को कोई काम मिल जाता था, पर उनके घर वालों को क्या पता था कि उनकी घर वालों की मासूम लड़कियाँ जिसे काम करने के लिए भेजा गया है वह किसी की सनक का शिकार हो जाएगी। एलिजाबेथ पादरी उन लड़कियों को महल में इतना टॉर्चर करती थी जिसे देखकर किसी की भी रूह कांप जाए। कहा जाता है कि एलिजाबेथ पादरी उस समय भी कुंवारी लड़कियों को अपना शिकार बनाती थी जब उसका पति जिंदा था, लेकिन सन 1604 में पति फ्रैंक नेडस्की की मौत के बाद एलिजाबेथ पूरी तरह से हैवान बन चुकी थी। अब वो उन मासूम लड़कियों को ऐसी पीड़ा देती थी जिसे जानकर लोगों की रूह तक कांप जाए। elizabethbathory ने अपने महल को मौत का महल बना दिया था। पति की मौत से पहले तो वह सिर्फ कुंवारी लड़कियों को मारकर उनका खून निकालती और उससे नहाती थी, लेकिन पति की मौत के बाद उसे लड़कियों को इस तरह से टॉर्चर करती थी कि देखने वाले की रूह तक कांप जाए। उसे टॉर्चर करने में बड़ा ही मजा आता था। वो उन सभी लड़कियों को जंजीर से बांधकर उनके हाथ पैर को गर्म लोहे से जला देती थी। किसी लड़की की नाखून अच्छे दिखते तो वह उन्हें उखाड़ देती थी। कई बार उन लड़कियों पर बर्फ वाला पानी भी डाल देती थी। कभी-कभी बिना कपड़ों के ही ठंड में छोड़ देती थी। कई बार तो वो उनके बदन पर शहद लगा देती थी ताकि कीड़े मकोड़े उन्हें बुरी तरह से काट सके। इससे भी भयानक और दरिंदगी से उन लड़कियों को तकलीफ देती जिसे हम शब्दों में भी बयां नहीं कर सकते। लेकिन कहते हैं ना, जुर्म करने वाले का जुर्म कभी छिपता नहीं है, एक ना एक दिन सबके सामने जरूर आ जाता है। ऐसा ही हुआ एलिजाबेथ पादरी के साथ, उसका भी जुर्म एक दिन सबके सामने आ गया। दरअसल एलिजाबेथ bathory ने गरीब परिवारों की लड़कियों को ही महल में बुलाती थी, लेकिन वह फिर कभी-कभी घर लौटकर नहीं जाती थी। इस तरह धीरे-धीरे लड़कियों की कमी आने लगी। यह देखकर एलिजाबेथ पादरी ने अब अमीर परिवार की लड़कियों को भी महल में आने का हुक्म देने लगी। अब जब बड़े परिवारों की लड़कियाँ गायब होने लगी तब लोगों को शक होने लगा।
और इसी बीच कुछ ऐसी लड़कियां भी थी जो एलिजाबेथ की कैद से बचकर महल से बाहर आ गई थी। फिर उन लड़कियों ने यह बात अपने घर वालों को बताई कि महल में क्या हो रहा है। उनकी आप बीती सुनकर बड़े परिवार के लोगों ने हंगरी के राजा से शिकायत कर दी और इस शिकायत की जानकारी जब गांव वालों को पता चली तो गांव वाले भी गरीब लोगों के साथ हिम्मत दिखाते हुए एक साथ मिलकर राजा के पास गए और अपने परिवार की लड़कियों की गुमशुदा की शिकायत कर दी। इसे हंगरी के राजा किंग ने बड़ी गंभीरता से लिया और अपने राज्य के सबसे अच्छे अधिकारियों से इसकी जांच करना शुरू करवाई। जब जांच हुई तो सभी के द्वारा की गई शिकायतें सही साबित हुई। जब एलिजाबेथ पादरी के महल को देखा गया तो वहां कई सारे कमरों को टॉर्चर रूम बनाया गया था। महल में लड़कियों की लाशें बेड़ियों से बंधी हुई थी। इनमें से कई लड़कियां जिंदा भी थी और कई मुर्दिया मुर्दा भी। ये सब देखने के बाद हंगरी की सेना ने एलिजाबेथ और उनके सहयोगी तीन नौकरों को गिरफ्तार कर लिया। अब इस दिल दहला देने वाली वारदात के लिए तीन नौकरों को तो फांसी पर लटका दिया, लेकिन elizabethbathory के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि वह एक शाही परिवार से ताल्लुक रखती थी, लेकिन उसे पूरी उम्र एक कमरे में बंद रहने की सजा दी गई। उसी कमरे में 21 अगस्त 1614 को उसने आखिरी सांसें ली। इस तरह 1610 में गिरफ्तारी के बाद से उसने 1614 में अपने दम तोड़ दिए। एलिजाबेथ पादरी के बारे में कहा जाता है कि इसने 1590 से 1610 के बीच यानी 20 सालों में करीब 650 से भी ज्यादा लड़कियों को तड़पा तड़पा कर मार दिया था। उन लड़कियों की हत्या के बाद उसके खून से बाथटब में निकालकर उसके खून से नहाती थी। elizabethbathory पर कई सारी किताबें और फिल्में भी बन चुकी है। तो आज की कहानी में बस इतना ही। आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा जरूर, और इसी तरह से रोचक कहानी सुनने के लिए हमारे Illuminati चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।